यूट्यूब चैनल। आज हम लोग इस वीडियो में बौद्धकालीन शिक्षा के बारे में जो है चर्चा करेंगे। बौद्धकालीन शिक्षा की विशेषताएं क्या थी, उसका उद्देश्य क्या था और उसमें जो है किसकी शिक्षा पर ज़्यादा ध्यान दिया गया था, ये सारी चीज़ें जो हम लोग जो है इस वीडियो में देखेंगे। ये वीडियो जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम लोग जानेंगे कि बौद्ध शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं क्या थीं। तो बौद्ध शिक्षा में पहला पॉइंट हमारा आता है प्रव्रज्जा और जो है प्रवज्जा, ये क्या होता है इसके बारे में पहले हम लोग जो है चर्चा करेंगे। तो हमारा क्या होता है, बौद्धिक काल में जो है पहले जो हमारा वैदिक काल था, जिस प्रकार प्रविष्टि होने के पूर्व उपनयन संस्कार आदि संपन्न होता था, उसी प्रकार जो है बौद्ध संघ में प्रविष्टि होने के लिए भी एक जो क्या होती है प्रणाली प्रचलित होती थी और इसको हम लोग जो है प्रवज्जा जो है कहते थे। और प्रवज्जा जो है इसका शाब्दिक अर्थ होता है बाहर जाना। जब हम लोग किसी चीज़ से बाहर जाते हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रवज्जा जो है कहते हैं। और इस प्रथा के अनुसार जो है भावी भिक्षु जो थे अपने परिवार से बाहर आकर बौद्ध संघ में जो है प्रवेश करता था। यानी कि इसी को हम लोग क्या कहते हैं, जब बौद्ध भिक्षु जो है बाहर जाकर क्या करता था, बौद्ध संघ में प्रवेश करता था, उसको हम लोग जो है प्रवज्जा कहते थे। प्रवज्जा ग्रहण करने की अवस्था जो है आठ वर्ष निर्धारित की गई थी। संघ में प्रविष्टि होने पर बारह वर्ष तक जो है शिक्षा ग्रहण करनी थी। अगर आप जो है संघ में प्रविष्ट मतलब कि आ गए हैं तो आपको जो है बारह वर्ष तक क्या करना है, शिक्षा जो है ग्रहण करनी पड़ेगी। और इस अवधि में नवीन भिक्षु संघ के जीवन के अनुरूप अपने को जो है तैयार करता था। इसके अनुरूप उपरांत जो है बीस वर्ष की अवस्था तक वह क्या करता था, उपसंपदा ग्रहण करता था और संघ का पूर्ण सदस्य जो है बनता था। प्रवज्जा के उपरांत जो है वह नवीन भिक्षुक जो है उसको हम लोग जो है समानेर कहते थे। जो प्रवज्जा जब वो ग्रहण कर लेता था तो उसको हम लोग जो है समानेर कहते थे। बुद्ध का एक जो है सबसे महत्वपूर्ण कोटेशन हमारा क्या है, बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। ये जो है बुद्ध का क्या है, ये इसको जो है वह पालन करता था। इस शरण त्रयी के पश्चात जो है बालक को संघ में प्रवेश प्राप्त हो जाता था और वह जो है क्या कहलाने लगता था, श्रमण जो है कहलाने लगता था। इस संस्कार का संपादन जो है आठ वर्ष की आयु में क्या होता था, होता था। और जो है माता पिता के अनुरूप के बिना बालक का प्रवेश जो है संघ में नहीं होता था। माता पिता की जब तक इच्छा नहीं होगी तब तक आप जो है संघ में क्या कर सकते हैं, संघ में जो है शामिल नहीं हो सकते हैं। संघ में उन लोगों का प्रवेश जो है निषिद्ध था जिसे किसी छूत रोग होते थे, जिसी का किसी का अंगहीन होता था, तो ऐसे लोगों को जो है प्रवेश नहीं मिलता था। और राज्य के कर्मचारियों, दासों, सैनिकों तथा अभियुक्तों के प्रवेश पर भी जो है निषेध लगा था, प्रतिबंध लगा था। और जाति भेद न होते हुए भी जो है अशिष्ट, चरित्रहीन एवं भ्रष्ट लोगों को भी जो है संघ में क्या करती थी, अनुमति जाने की नहीं थी। अब हम लोग जानेंगे उपसंपदा क्या होता है। बौद्ध काल में जो है उपसंपदा बहुत ही चर्चा में रहता है, तो उपसंपदा क्या होता है इसके बारे में जो है जानेंगे। तो ब्राह्मणी शिक्षा के समावर्तन संस्कार की भांति जो है इसमें उपसंपदा संस्कार होता था। समावर्तन के पश्चात ब्रह्मचारी गृहस्थ जीवन में जो है प्रवेश करता था, पर उपसंपदा के पश्चात जो है श्रमणपूर्ण भिक्षु जो है बन जाता था। जब उपसंपदा हो जाती थी तो उसके बाद जो है हम लोग बौद्ध भिक्षु को जो है क्या कहते थे, पूर्ण भिक्षु जो है माना जाता था। और प्रवज्जा ग्रहण करते हुए करते समय जो है आठ वर्ष का नौ भिक्षु गुरु के निकट जाकर हाथ जोड़कर कहता था कि आप मेरे उपाध्याय हैं, और एक पक्षी संबंध स्थापित हो जाता था। किंतु उपसंपदा समस्त भिक्षुओं के जो है सम्मुख एक उत्सव के रूप में होता था। इसमें जो है संपादन की प्रणाली पूर्ण क्या थी, जनतंत्रवादी थी। बहुमत से इसे जो है संपादन होता था। जैसे ये हमारा जो उपसंपदा होता था, इसमें जितने भी छोटे-छोटे जो बच्चे जो नए भिक्षु जो शामिल हुए रहते थे, वह जाके गुरु के पास बोलते थे आप हमारे क्या हैं, उपाध्याय हैं। और श्रमण भिक्षु धारण करने के करके जो है हाथ में कमंडल और कंधे पर जो है एक क्या किए रहते थे, चीवर लेकर अन्य भिक्षु को प्रणाम करते थे और हाथ जोड़कर जो है बैठ जाता था। वही वह उसके उपाध्याय को चुनता था और इस प्रकार जो है उपसंपदा संस्कार जो होता था संपन्न हो जाता था। तो हम लोग समझ गए ना कि उपसंपदा संस्कार क्या होता था। देखिए, जो नए भिक्षुक होते थे वह अपने गुरु के समक्ष जाकर बोलते थे कि आप हमारे क्या हैं, उपाध्याय हैं। और वह हाथ में क्या एक कमंडल लिए रहते थे और एक जो है वो पहनने वाला जो रहता था उसको जो है धारण किए रहते थे, चीवर उसको बोलते थे, उसको धारण करके जो है वह अपने गुरु के समक्ष जाकर यह बोलते थे। तो यही हमारा क्या होता था, उपसंपदा जो है होता था। नेक्स्ट हमारा क्या है, गुरु की योग्यता और कर्तव्य को प्रधानता देना। तो इस काल में जो है वही भिक्षु जो है शिक्षक हो सकता था जो कम से कम दस वर्ष तक जो है स्वयं भिक्षुक रह चुका हो, वही हमारा जो है शिक्षक बन सकता है। और साथ जो है उसका शुद्ध आचरण हो, पवित्र विचार हो, विनम्रता उसके अंदर हो, आदि गुणों से जो है वह विभूषित होना उसका आवश्यक था। और मानसिक क्षमता भी जो है शिष्य को धर्म और विनिमय की शिक्षा देने के लिए जो है अनिवार्य थी। तो यह जो है शिक्षक के क्या होने चाहिए, गुण होने चाहिए। और बौद्ध काल में गुण गुरु को जो है उपाध्याय कहा जाता था और उसका कर्तव्य होता था कि शिष्य को स्नेहपूर्वक शिक्षा प्रदान करना और दैनिक कार्यों के अंतर्गत किसी भी आवश्यक वस्तु की कमी होती थी तो उसका क्या करता था, वह प्रबंधन करता था। शिष्य के शारीरिक व मानसिक विकास का पूर्ण उत्तरदायित्व उसी पर था, ताकि वो शिष्य के मेंटली हेल्थ को जो है कैसे उसको करना है वह सारा भार किसके ऊपर था, गुरु के ऊपर था। और शिष्य का को जब जब शिष्य बीमार पड़ता था तो उसकी पूर्ण सेवा जो है गुरु करता था। तो यह जो है ये इससे गुरु के क्या थे, कर्तव्य थे। अब हम लोग जो है क्या देखेंगे, शिष्य की दिनचर्या का महत्व क्या था। तो शिष्य जो है बौद्ध शिक्षा प्रणाली में नियमित रूप से गुरु की सेवा करना छात्र के लिए जो है सबसे अनिवार्य था। वह उसका सबसे पहला काम क्या होता था, गुरु की सेवा करना। और वास्तव में गुरु सेवा शिक्षा की एक क्या है, अविच्छिन्न अंग है। गुरु के भिक्षाटन के लिए वस्त्र व पात्र आदि प्रस्तुत कर वह उसकी जो है इच्छा अनुसार के साथ भिक्षाटन के लिए भी जाते थे। केवल भिक्षा ग्रहण कर लेने पर शिष्य को जो है पहले लौटना पड़ता था, क्योंकि गुरु के जो है हाथ पैर धोने, वस्त्र परिवर्तन व विश्राम की व्यवस्था करना उसका ही जो है कार्य होता था। और शिक्षा को गुरु की शारीरिक सेवा के अतिरिक्त उसके निवास स्थान को भी जो है स्वच्छ करना होता था, ताकि वह क्या हो, बीमार जल्दी ना पड़े। इसलिए जो है उसके स्थान को भी स्वच्छ करना था। और शिष्य को गुरु के शारीरिक सेवा के अतिरिक्त जो है उसके निवास स्थान को स्वच्छ करना और उसके दिनचर्या गुरु के आदेशों पर जो है अवलंबित होती थी। शिक्षक गुरु का जो है पूर्ण अनुशासन क्या करता था, शिष्य जो है गुरु का पूर्ण अनुशासन मानता था। अब हम लोग देखेंगे कि गुरु शिष्य में संबंध कैसे होते थे। तो वैदिक शिक्षा की भांति इस काल में जो है गुरु शिष्य में संबंध वही पवित्रता विद्यमान थी। उस उन दोनों का जो है संबंध घनिष्ठ, स्नेहयुक्त और जो है सम था। दोनों के पृथक पृथक कर्तव्य निर्धारित थे। गुरु अत्यंत जो है सादगीपूर्ण जीवन व्यतीत करते थे और उनकी आवश्यकताएं भी जो है क्या होती थी, सीमित होती थी। हेनसांग के लेखों से स्पष्ट होता है कि विहारों में रहने वाले गुरु अत्यंत कैसे थे, उद्भव विद्वान होते थे और बौद्धकालीन शिक्षक न्यूनतम वेतन ही जो है पाते थे और प्रख्यात शिक्षक के साधारण विद्यार्थियों की अपेक्षा तीन गुना अधिक व्यय जो है मिलता था। और बौद्ध शिक्षा प्रणाली में विद्यार्थी के कर्तव्य निर्धारित होते थे, उसे सिद्ध विदारक जो है कहा जाता था। गुरु शिष्य की जो है पुत्र की भांति रखता था। गुरु जो अपने शिष्य को कैसे रखता था, पुत्र की भांति जो है रखता था और सामान्य आवश्यकताओं की पूर्ति करता था और तथा किसी भी प्रकार का कष्ट होने पर जो नहीं होने देता था उसको। और शिष्य आचार के जो है मानसिक कष्टों से परिचित होने पर उसके निवारण की जो है चेष्टा करते थे और इसके लिए जो है धार्मिक वार्तालाप और इसी प्रकार के अन्य उपायों द्वारा गुरु पर मन बहलाव कर जो है उनके मानसिक कष्ट को क्या करते थे, दूर करने का प्रयास जो है शिष्य करते थे। तो शिष्य और गुरु में जो है बहुत ही पवित्र और बहुत ही प्यारा संबंध था।
और जो है अध्ययन करते समय शिष्य विनय पूर्वक विद्या लाभ करता था और गुरु प्रश्नोत्तरों, व्याख्यान व शिक्षा आदि विभिन्न पद्धतियों द्वारा शिष्य का जो है मानस जगत उद्भाषित करते थे। और गुरु शिष्य दोनों ही जो है कैसे थे, संघ के जो है आश्रित थे। अतः बौद्धकालीन शिक्षा में संघ की सत्ता जो है सर्वोपरि थी। यानी अगर कोई गुरु भी कोई गलत काम करता है तो शिष्य का कर्तव्य होता था कि वह उसके जितने भी वो गलत काम कर रहा है वह संघ के प्रति जो है प्रस्तुत करता था और जो है गुरु को भी जो है उचित दंड प्रदान किया जाता था। और क्या होता था, जैसे कि फिर जब शिष्य जाके उससे संघ से क्या करेगा, विनती करेगा, विनय पत्र लिखेगा, तब जो है जो अध्यापक होता था उसको जो है सज़ा से मुक्त किया जाता था। तो यह जो है बहुत ही अच्छी बात थी, तो इसको भी हम लोग को जो है ध्यान में रखना है। तो यह जो है करते थे ये लोग। नेक्स्ट हमारा क्या है, बौद्ध काल में छात्रों की संख्या, निवास स्थान, भोजन और जो है रहन सहन कैसा था, इसके बारे में हम लोग जो है देखेंगे। तो एक भिक्षुक ही एक जो है नवीन भिक्षु की शिक्षा दे सकता है। यह जो है इन लोगों का क्या था, कथन था कि एक जो भिक्षुक होता है वही जो है जो नए आए हुए भिक्षुक होंगे उनको शिक्षा दे पाएगा, क्योंकि जो है वह रहन सहन जानता है और कैसे रहना है और कैसी भावनाएं होती हैं, ये सब जो है वो क्या करता है अच्छे से समझ सकता है और इसीलिए जो है वह उसको क्या करता है शिक्षित कर सकता है। बुद्ध ने समर्थ शिक्षकों के अधिक शिष्यों को भी जो है शिक्षा देने की क्या करती स्वीकृति प्रदान की है। और महात्मा बुद्ध ने भिक्षु को मठों और विहारों में रहने की आज्ञा प्रदान की थी। और नालंदा आदि विश्वविद्यालय के भग्नाशयों से ज्ञात होता है कि वहाँ हजारों विद्यार्थी में रहने की जो है व्यवस्था थी। नालंदा में जो है सबसे ज़्यादा विद्यार्थी क्या करते थे, रहते थे। इस प्रकार जो है बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली ऋण प्रशस्त बिहार या मठ थे जहाँ पर जो है एक हजार भिक्षु क्या करते थे, रहते थे। कुछ विद्यार्थी मठों में गुरु के पास न रहकर जो है स्वयं अपने घर पे भी जो है रह सकते थे, जिनका घर क्या था, नज़दीक था। से एक बनारस के राजकुमार थे जुन, इनकी कथा जो है जातक ग्रंथों में जो है मिलती है। तो इससे पता चलता है कि जो शिक्षा विद्यार्थी था, शिष्य था, वह कहीं पे भी जो है रह सकता था। जिसका घर नज़दीक था वो अपने घर रहता था और जो बच्चे दूर से आते थे वह जो है कहाँ पे रहते थे, जो मठों में जो है रहते थे। और बौद्ध भिक्षु का जीवन जो है बहुत ही कैसा था, सात्विक था, बहुत ही सिंपल था। ये लोग जो है सादा जीवन उच्च विचार ही जो है इनका उद्देश्य था। और इन्होंने इसमें जो है सात्विकता, विनम्रता, कर्तव्य परायण व परोपकारिता से जो है ओतप्रोत उनका जीवन कैसा था, अनुकरणीय था। और अहिंसा, सत्य पालन उनकी जो है सर्वाधिक उल्लेखनीय विशेषताएं होती थी। कभी-कभी जो है नागरिकों की ओर से जो है गुरु और शिष्य को भोजन का निमंत्रण भी मिलता था। सुगंधित नृत्य संगीत का जो है उनके लिए क्या था, निषेध था। वो क्या नृत्य नहीं कर सकते, संगीत नहीं सुन सकते और ये सब इनके लिए क्या था, मना था। नेक्स्ट हमारा क्या है, व्यवहारिक विषयों की शिक्षा। बौद्धकालीन शिक्षा पद्धति के अंतर्गत जो है व्यवहारिक विषयों की शिक्षा व्यवहारिक रूप से जो है प्रदान की जाती थी और विद्यार्थी गण कुशल मिस्त्रियों के साथ जो है रख दिए जाते थे। उनके साथ रहकर वो जो है विभिन्न विषयों का जो है व्यवहारिक ज्ञान क्या करते थे, प्राप्त करते थे। तो व्यवहारिक ज्ञान भी जो है इसमें इसको भी महत्व दिया गया है। नेक्स्ट हमारा क्या है, नारी शिक्षा। तो बौद्ध काल में जो है नारी शिक्षा का भी महत्व था, लेकिन जो है साधारण नारियों की जो है शिक्षा की व्यवस्था नहीं थी। जो राजघराने से थी और जो कैसे थी, धनी परिवारों से थी, उनको जो है बस शिक्षा की व्यवस्था की गई थी। बाकी जो साधारण परिवार से होंगी उनको जो है कोई शिक्षा की व्यवस्था नहीं की गई थी। नेक्स्ट हमारा क्या है, जन सामान्य की शिक्षा। इसमें जो है जन सामान्य की शिक्षा का भी जो है कोई प्रावधान नहीं किया गया था। इसमें जो है जो बौद्ध आचार्य थे, जो बड़े-बड़े घरों से थे और जो अच्छे परिवारों से थे, उनकी जो है शिक्षा की बात की गई थी। सभी लोगों की जो है शिक्षा की बात नहीं की गई थी। लेकिन पहले जो वैदिक काल था उसमें क्या था, जन जन सामान्य को शिक्षा की बात नहीं की गई थी। लेकिन सबसे पहले जो है बौद्ध लोगों ने जो है ध्यान दिया कि जन सामान्य को भी शिक्षा क्या करनी चाहिए, दी जानी चाहिए। तो इन्होंने जो है सबसे पहले जनतांत्रिक शिक्षा की जो है व्यवस्था की थी। तो इस पे हम लोग को क्या करना है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्या है, व्यवसायिक या औद्योगिक शिक्षा। मठ में भिक्षुकों के शिष्यों को सिखाने की आज्ञा थी और जो है महावग्न में काटने, बुनने व सिलाई करने का साक्ष्य जो है मिलता है। इस युग में जो है आयुर्वेद व शल्य जो विज्ञान होता है पर्याप्त उन्नति थी। सबसे ज़्यादा जो है इसमें कि इस पे चिकित्सा पे जो है बहुत ही बल दिया गया था। जीवित कुमार मत्स्य इस युग में जो प्रसिद्ध चिकित्सक और शल्य विज्ञान विशेषज्ञ था। चिकित्सा शास्त्र के अध्ययन का केंद्र जो है तक्षशिला था। सबसे ज़्यादा जो है चिकित्सा शास्त्र का जो अध्ययन जिसको करना होता था वह तक्षशिला में जाकर जो है करता था। यह राजगृह गृह इत्यादि सुदूर स्थानों में जो है विद्यार्थी जो है शिक्षा प्राप्त करने के लिए आते थे। और जो है जब शिष्यों का जो है परीक्षा होता था, विद्यार्थियों का जब पेपर लिया जाता था, उसमें भी जो है जड़ी बूटियों से और जो है शल्य चिकित्सा से इन सभी चीज़ों से जो है प्रश्न रखे जाते थे, जिससे जो है क्या हो, सबको जो है इसका ज्ञान प्राप्त हो और वह जो है और सांपों को मारने की दवा तो है इस जो बौद्ध काल में जो है नॉर्मल था। सांपों को मारने की, कैसा भी सांप हो उसको जो है उसका जहर निकालने की दवा जो है वो अच्छे से उपलब्ध होती थी। और सबसे ज़्यादा जो है चिकित्सा पर बल दिया गया, क्योंकि बहुत सारे महान जो चिकित्सक थे इस युग में जो है आए हुए हैं।
और वह जो है दूर दूर तक देशों की यात्रा करते थे, दूर दूर तक जाकर जो है क्या करते थे, सबका जो है उपचार करते थे। तो यह जो बहुत ही अच्छी बात थी कि इसमें जो है चिकित्सा की बहुत अच्छी सुविधा जो है आ, आ, क्या थी, मौजूद थी। अब हम लोग क्या देखेंगे कि आधुनिक भारतीय शिक्षा को बौद्ध शिक्षा का योगदान कैसे है, तो ये इसके बारे में हम लोग जो है चर्चा करेंगे। तो आधुनिक भारतीय शिक्षा को बौद्ध शिक्षा का योगदान अत्यंत व्यापक और कैसा है, अभी आ, क्या है, अभिनंदनीय है। शिक्षा के क्षेत्र में जो है ऐसे अनेक कार्य आयोजित किए गए हैं जो बौद्ध शिक्षा के अभिन्न अंग थे, जैसे कि सामान्य विद्यालयों का आयोजन करना, सार्वजनिक प्राथमिक शिक्षा का आयोजन करना, महिलाओं के लिए उच्च शिक्षा का आयोजन करना, खेल कूद और शारीरिक व्यायाम का आयोजन करना और हमारा जो है प्राविधिक और वैज्ञानिक शिक्षा का क्या करना, आयोजन करना, व्यावसायिक और लाभप्रद विषयों का जो है शिक्षा का आयोजन। ये सब चीज़ें क्या है, बहुत ही जो है महत्वपूर्ण है। और हमारा क्या है, लौकिक और सामान्य विषयों की शिक्षा प्रदान करने का आयोजन, बहु शिक्षक और सामूहिक शिक्षा की प्रणालियों का आयोजन, लोकसभाओं का प्रोत्साहन और जो है उनको शिक्षा के माध्यम का आयोजन करना, शिक्षा के विभिन्न स्तरों का अध्ययन और निश्चित अवधि का आयोजन, शिक्षा संस्थाओं में प्रवेश संबंधी न्यूनतम आयु नियमों और परीक्षाओं का जो आयोजन करना, ये सब कैसी बहुत ही पॉजिटिव बातें हैं। और माता-पिता और अभिभावकों के साथ वाले बालकों के लिए जो है शिक्षा की सुविधाओं का आयोजन करना, सभी धर्मों, वर्गों और जातियों के बालकों को जो है शिक्षा के समान अवसर प्रदान किए करने का जो है आयोजन करना, ये सब कैसी हैं आधुनिक भारतीय शिक्षा का बौद्धिक शिक्षा की जो है योगदान, इसमें जो है इसका योगदान है।